Hello friends, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel AYfi online classes पर। दोस्तों, railway group d से संबंधित जो पार्ट 2 है भौतिक विज्ञान का, वो मैं आपके लिए लेके आ गया हूँ। इसमें हम तरंग और ध्वनि से संबंधित जो हमारी सीरीज चल रही थी, फर्स्ट पार्ट इसका हो चुका है। जिन विद्यार्थियों ने इसका फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है उसको आप चैनल के लिंक पर जाकर देख लें, या आपके लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक आपके लिए मिल जाएगी, वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं। इसमें यहाँ से जो तरंग और ध्वनि से संबंधित जो टॉपिक है भौतिक विज्ञान के अंदर, उससे संबंधित जो क्वेश्चन बन सकते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, उनको मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको मैं करा रहा हूँ। यह सेकंड पार्ट है इस भौतिक विज्ञान तरंग और ध्वनि का। इसमें NTPC के लिए भी इम्पोर्टेंट है और जो GD का एग्जाम है उसके लिए भी इम्पोर्टेंट रहेगी वीडियो। या फिर जो भी एग्जाम होता है उसमें साइंस से संबंधित जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसमें आपके लिए क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। तो इसलिए आप इस वीडियो को स्किप नहीं करें, इस वीडियो को पूरा देखें जितना हो सके, क्योंकि आपके लिए यह एग्जाम के दृष्टिकोण से देखें तो यह वीडियो आपके लिए इम्पोर्टेंट रहेगी, क्योंकि जो एग्जाम ग्रुप डी का जब भी होगा उसमें इसमें से क्वेश्चन आपको देखने को 100% मिलेंगे, एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा ही। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। फर्स्ट क्वेश्चन रहेगा हमारा, फर्स्ट क्वेश्चन क्या रहेगा देखते हैं। पहला प्रश्न है, हम 25 तक, इससे पहले हम क्वेश्चन कर चुके हैं, ये 26वां प्रश्न है। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन ये क्वेश्चन है, तारत्व किस पर निर्भर करता है, ये आपसे पूछा जाएगा। तारत्व किस पर निर्भर करता है, तो इस प्रकार से आपसे पूछा जाता है, तारत्व आवृत्ति पर ही निर्भर करता है। किस पर? आवृत्ति आपको याद रखना है। तारत्व किस पर निर्भर करता है? आवृत्ति पर तारत्व निर्भर करता है। अगला क्वेश्चन है, पुरुष की आवाज़ मोटी होती है, ये आपसे एग्जाम में यदि आपसे एग्जाम में पूछा जाए पुरुष की जो आवाज़ है वह मोटी क्यों होती है, उसका कारण क्या है, ये आपसे पूछ सकता है। कारण के बारे में आपसे पूछेगा। तो इसकी आवाज़ मोटी क्यों होती है? क्योंकि कम तारत्व के कारण, कम आवृत्ति होने से। आवाज़ मोटी होने का कारण आपको समझना है, कम तारत्व के कारण, कम आवृत्ति होने के कारण इसकी आवाज़ मोटी होती है। किसकी? पुरुषों की आवाज़ मोटी होती है। ठीक, ये आपको याद रखना है। जो विद्यार्थी इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करें उनसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करें जिससे और भी विद्यार्थी इस चैनल के माध्यम से जुड़ सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, समान प्रबलता और समान तारत्व की ध्वनि के बीच अंतर होता है। क्वेश्चन को समझना है। समान प्रबलता और समान तारत्व की ध्वनि के बीच अंतर होता है, वह आपसे अंतर पूछा गया है। किसका अंतर होता है? गुणता के कारण का अंतर होता है। किसका? गुणता के कारण का अंतर होता है। आपसे ग्रुप डी के एग्जाम में इसी प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे साइंस से। सरल क्वेश्चन आपसे नहीं पूछा जाएगा, क्योंकि ग्रुप डी के एग्जाम में स्पेशल आपके लिए साइंस का वेटेज अलग से रखा गया है। इस कारण साइंस के क्वेश्चन आपके लिए इसी प्रकार से पूछे जाएंगे, क्योंकि आपको इसी प्रकार से क्वेश्चनों को पढ़ के जाना है। इसलिए मैं इस वीडियो के माध्यम से आपके लिए इन क्वेश्चनों को करा रहा हूँ। इसलिए आप वीडियो को पूरा देखें अंत तक, क्योंकि आपके लिए बहुत ही लेवल अच्छा होगा इन क्वेश्चनों का जो आपके लिए देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, प्रतिध्वनि सुनने के लिए न्यूनतम दूरी होती है। जो प्रतिध्वनि है उसे सुनने के लिए न्यूनतम दूरी के बारे में आपसे पूछा है, तो न्यूनतम दूरी कितनी होती है? 70 मीटर ये होती है। तो प्रतिध्वनि है जो हम ध्वनि को सुनते हैं उसकी न्यूनतम दूरी 70 मीटर होती है। अगला क्वेश्चन है, कान पर ध्वनि का प्रभाव पड़ता है। जो हमारा कान है उस पर ध्वनि का प्रभाव रहता है, कितना प्रभाव रहता है? तो यह 1/10 सेकंड तक प्रभाव रहता है कान पर। किसका? ध्वनि का प्रभाव रहता है 1/10 सेकंड। ये आपके लिए माप याद रखना है, क्योंकि इस प्रकार क्वेश्चन आपके लिए बुक्स वगैरह में ज़्यादातर देखने को नहीं मिलते हैं, क्योंकि उसमें सरल क्वेश्चन आपको लिए देखने को मिलेंगे। इस प्रकार से क्वेश्चन आपके लिए एग्जाम में देखने को मिलते हैं। अगला क्वेश्चन है, ध्वनि दिन की अपेक्षा रात में अधिक दूरी तक सुनाई देती है, इसका कारण क्या है? ध्वनि दिन की अपेक्षा रात में अधिक दूरी तक सुनाई देती है, इसका कारण आपसे पूछता है। तो इसका कारण क्या होगा? अपवर्तन के कारण। किसके कारण? अपवर्तन के कारण ध्वनि दिन की अपेक्षा रात में अधिक दूरी तक सुनाई देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉपलर प्रभाव संबंधित है। आपसे पूछ सकता है जो डॉपलर प्रभाव है वह किससे संबंधित है? यदि आपसे इस प्रकार पूछे तो वह किससे संबंधित? आवृत्ति से संबंधित है। आवृत्ति से संबंधित है क्या? डॉपलर प्रभाव। अगला क्वेश्चन है, उसके ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, किसी माध्यम में पिंड की चाल तथा उसी माध्यम में ध्वनि की चाल के अनुपात को क्या कहते हैं? क्वेश्चन को दोबारा सुनिए। किसी माध्यम में पिंड की चाल तथा उसी माध्यम में ध्वनि की चाल के अनुपात को हम क्या कहते हैं, ये आपसे पूछता है। तो उसे हम मैक संख्या कहेंगे। क्या? मैक संख्या कहेंगे।
इस प्रकार क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए आपको क्वेश्चन को बड़े ध्यान से देखना है, पढ़ना है, उसके बाद देखना है इसमें आंसर क्या होगा। क्या हो जाए इसका आंसर? मैक संख्या करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, मैक संख्या 1 और 5 के बीच में होता है। जो मैक संख्या का जो आंकड़ा है 1 और 5 के बीच में होता है, क्या होता है? पराध्वनिक चाल होती है। क्या? पराध्वनिक चाल होती है, आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैक संख्या 5 से ऊपर होती है। मैक संख्या है जो 5 से ऊपर किस प्रकार की होती है, वह आपसे पूछे तो इसका आंसर होगा हाइपरसोनिक होती है। मैक संख्या 5 से ऊपर हाइपरसोनिक होती है। अगला क्वेश्चन है, प्रघाती तरंग जिसे हम शॉक वेव के नाम से भी जानते हैं, कब होती है? प्रघाती तरंग कब होती है आपसे पूछे तो इसका आंसर होगा पराध्वनिक से ऊपर होती है। प्रघाती तरंग है जिसे हम शॉक वेव के नाम से भी जानते हैं, यह पराध्वनिक तरंग से ऊपर होती है। अगला क्वेश्चन है, लंबी दूरी के लिए बेतार संचार के लिए उपयुक्त तरंगें हैं। जो लंबी दूरी के लिए बेतार संचार के लिए उपयुक्त तरंगें हैं तो इसका आंसर होगा रेडियो तरंगें, इसका करेक्ट आंसर होगा। ये याद करके जाना है। लंबी दूरी के लिए बेतार संचार के लिए उपयुक्त तरंग कौन सी है? रेडियो तरंगें सबसे उपयुक्त मानी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, कार की गति मापने के लिए प्रयोग करते हैं। जो कार है उसकी गति को हम मापने के लिए क्या प्रयोग करते हैं, किसका प्रयोग करते हैं? कार की स्पीड को मापने के लिए, स्पीड को मापने के लिए हम रेडियो तरंगों का ही उपयोग किया जाता है। रेडियो तरंगों का ही के माध्यम से ही हम कार की जो स्पीड है, गति है, उसको हम मापने में प्रयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन है, रेडियो तरंगों का संचरण होता है। जो रेडियो तरंगें हैं उसका संचरण होता है किसका? यह आयन मंडल में होता है। किसमें? आयन मंडल में रेडियो तरंगों का संचरण होता है, याद रखना है आयन मंडल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंद चूल्हे जिसे हम ओवन के नाम से जानते हैं, बंद चूल्हे में किसका प्रयोग होता है? बंद चूल्हे में किसका प्रयोग होता है, ये आपसे क्वेश्चन पूछेगा तो इसका आंसर होगा सूक्ष्म तरंगों का प्रयोग किया जाता है। किसमें? बंद चूल्हे जिसे हम ओवन चूल्हा कहते हैं उसमें प्रयोग किया जाता है किसका? सूक्ष्म तरंगों का प्रयोग किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दृश्य स्पेक्ट्रम का तरंग दैर्ध्य होता है। यदि आपसे एग्जाम में पूछे दृश्य स्पेक्ट्रम का तरंग दैर्ध्य क्या होता है, तो दृश्य स्पेक्ट्रम का तरंग दैर्ध्य होता है 3900 अंगस्ट्रम से 7800। क्या 3900 से 7800 अंगस्ट्रम में दृश्य स्पेक्ट्रम का तरंग दैर्ध्य होता है। ये आपको नाम जो माप दे रखी है आपको याद रखना है। दृश्य स्पेक्ट्रम का तरंग दैर्ध्य कितना होता है? 3900 से 7800 होता है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन सी तरंगें निर्वात में गमन नहीं कर सकती? आपसे चार ऑप्शन देगा, कौन सी तरंगें निर्वात में गमन नहीं होती, उन तरंगों के चार ऑप्शन देगा। उसमें जो ध्वनि तरंग दी होगी वह आपका करेक्ट आंसर होगा। मोस्ट आपका जो सही आंसर होगा वो ध्वनि तरंग होगा। ध्वनि तरंग निर्वात में गमन नहीं करती है। अगला क्वेश्चन है, क्रिस्टल की संरचना जानने के लिए किस तरंग का प्रयोग करते हैं? हम क्रिस्टल की संरचना जानने के लिए हम किस तरंग का प्रयोग करते हैं? उसके लिए हम एक्स किरणों का प्रयोग किया जाता है। एक्स किरणों का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? क्रिस्टल की संरचना जानने के लिए तरंग का प्रयोग किया जाता है। किसका? एक्स किरणों का। अगला प्रश्न है, रडार में कौन सी तरंग होती है? जो रडार है उसमें कौन सी तरंग का हम प्रयोग करते हैं? ये आपसे पूछे तो इसका करेक्ट आंसर होगा रेडियो तरंगों का ही उसमें प्रयोग किया जाता है। रडार में कौन सी तरंगों का प्रयोग किया जाता है? रेडियो तरंगों का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, रात्रि में देखने वाले उपकरणों में किस तरंग का प्रयोग करते हैं? जब हम रात्रि में देखने वाले उपकरण हैं उसमें किस तरंग का प्रयोग करते हैं? देखने के लिए हम अवरक्त तरंगों का प्रयोग करते हैं। नाम आपको याद रखना है, क्योंकि जो हम रात्रि में देखने के लिए जो वाले उपकरणों में किस तरंग का प्रयोग करते हैं? अवरक्त तरंगों का प्रयोग करते हैं। जो हमारे फौजी भाई हैं रात में जो बॉर्डर पर ड्यूटी करते हैं तो उनके लिए जो दूरबीन वगैरह जो उपलब्ध कराई जाती है वह रात्रि में देखने के लिए उसमें अवरक्त तरंगों के माध्यम से देखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आज की इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, आंतों के रोग के लिए किस किरण का प्रयोग करते हैं? आंतों के रोग के लिए किस किरण का प्रयोग किया जाता है? उसमें आंसर होगा एक्स किरण का प्रयोग किया जाता है। जो आंतों के रोग के लिए किस किरण का प्रयोग किया जाता है? एक्स किरण का प्रयोग किया जाता है। ये आपको याद रखना है। तो दोस्तों ये थे भौतिक विज्ञान के पार्ट सेकंड से संबंधित क्वेश्चन। इसका थर्ड पार्ट और लेके आएंगे जिसके माध्यम से आपका पूरा ये टॉपिक है ये कंप्लीट हो जाएगा। आपको इससे पहले जिस विद्यार्थी ने जो पहला टॉपिक पार्ट है वीडियो का वो आपने नहीं देखा है तो उसको प्लीज़ सबसे पहले देखें, क्योंकि उसमें भी इससे संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो मैंने आपके लिए कराए हुए हैं।
तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर करें, जिससे आपके लिए और वीडियो आपको मिल सके। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।